हेलो वीवर्स आइम अर्पिता एं यू और वचिंग मैं चैनल जाइका फ्यूशन आज मैं आपके लिए बनाने जा रही हूं कोकोनट मटर करी विदाउट अनियन एंड गार्लिक अगर आपको रसीपी अच्छे लगे तो मेरी रसीपी को लाइक और शेयर कीजिए और मेरे च सीटी देकर कुकर में उबाल लूँगी देखिए पानी बिल्कुल थोड़ा सा है यह मैंने दो मीडियम साइज की टमाटर लिये हैं अब मैंने का एक श्मूथ पेस्ट बना लिए एक इंच अध्रक चार लॉंग चार हरी लाइची और दो दालचीनी के स्टिक हैं और दो हर कोपोनेट मटर करी मनाने के लिए देखिए मैंने यह कः ले लिए अब मैंने इसमें वन टेबल स्पून रिफाइन टेशी घी डाल लिया है अब अच्छे से गरम हो गया है अब मैं इसमें एक टेज पत्ता और एक लाल मिल्च डाल दूगी अब फ्लेम को सिम्पे कर के जो अब एक मिनट बार जो मैंने दूसरा पेस्ट बनाया था मसालो का उसमें 1-2 टीजपून तर्मरीक पाउडर मिलाके मैं इसमें एड कर दूगी अब मैं इसमें 1-2 टीजपून शुगर और 1-2 टीजपून सॉल्ट डालोंगी मिल्च मैं अभी नहीं डालोंगी क्योंकि मैंने दो हरी मिल्च का पेस्ट बनाया था अगर बाद में ज़रूरत पढ़ी तो मिल्च एड कर देंगे आप भी अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंगी क कर लिजेगा बस इस तरह से हमें 2 मिनट करना है अब इसमें 1-2 टीजपून कश्मीरी मिल्च पाउडर एड कर देंगे कर देंगे कर देंगे कर देंगे कर देंगे मिलाने के साथ की साथ कंटिनुएस्ट ली टेपिल स्पून दही इसको मैंने फेट की रखा था यह पूरा इसमें मिला देंगे दही मिलाने के साथ की साथ कंटिनुएस्ली स्टर करते रहना है नहीं तो मसाला पट जाएगा अब मैं इसमें पेस्ट किया हुआ 2 टेबिल स्पून कोकोनट मिलाओंगे यह फ्रेश कोकोनट है अगर आपके पास नहीं हो तो आप डेसिकेटिद इसमें स्टर करते रही है मसाला फ्राइब हो रहा है बहुत अच्छे इसमें ला रही है अब मैं इसमें वन टेबिल स्पून रोस्टिट बेसन मिला दूँगे यह मैंने एक से गीड़ मिनट रोष्ट किया है वेशन को बिदाउट और अब अब मसाला बहुत अच्छे से प पानी मिलाने के बाद, एक मिनट टिर्ट करते रहें तर देखें, मैंने मचण बॉइल करके रखी थी, इसमें बिल्टोल भी पानी नहीं है, थोड़ा पानी ड्याल के मैंने मचण को बॉइल पया था, ये फूरा इसमें डाल देंगे, मैंने पानी को अलग से ड्रेन आउट न अगर लगे कि ग्रेवी फुरी और बनानी है तो फुरा सा पानी और एड़ कर सकते हैं जैसे भी आपको ग्रेवी रखती है आप उस रसाब से पानी मिलाएए इस समय आप सॉल्ट या चीली पावडर जो भी आपको मिलाना है मिला दीजिए तेस्ट करके मिला दीजिए और इसे पांच मिनिट के लिए सिमपे करके फ्लेम को ढग दीजिए अब मैंने धकन हटा लिया है देखें किती अच्छी ग्रेवी बनी है जिने ऐसा लगता है कि विदाउट अनियन और गार्ली कैसे ग्रेवी थिक होगी तो देखें कितना अच्छा क्रीमी पिक्स्चर आया है अब मै इसमें एक सीकेट रिड मिलाऊंगे वह है मिल्क पाउडर यह मैंने वन टेबल स्पून मिल्क पाउडर लिया है इसको मैं करी में मिला दूँगी इसके बाद आप चलाते रहिए बिल्क पाउडर मिलाने के बाद इसका टेक्श्चर है और भी क्रीमी हो गया है और टेस्ट भी बहुत बढ़ गया है अब मैं इसमें वन टीस्पून करसोरी मेथी रोस्टेट मिला दूँगी करी लगवर तयार है और सबसे एंड में 1 टीस्पून गराम मसाला पाउडर और 1 टीस्पून काली मेज पाउडर मिला दूँगी कार्णीमिच पाउडर्स बिल्कुल एंड में इसलिए बिलाते हैं जैसे कि इसका जो फ्लेवर है बहुत स्ट्रॉंग होता है और बहुत अच्छा लगता है देखिए यह मेरी कारीब बिल्कुल तयार है इसे आप रोटी के साथ परहाटी के साथ या चावड़ के साथ जिसके भी साथ खाहें चाहें बहुत अच्छी लगती है